हेलो अवरीवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एजू किस्टन चैनल में आपका स्वागत है, आज की वडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के बारे में, तो हम सिखेंगे इरेक्टाइल दिस्फंक्शन के बारे में कि जिसको हम नपुन संक्ता भी कहते हैं, तो ये होने के कारण क्या होते हैं, लक्सन और, इलाज के बारे में डेटेल में सिखते हैं, आज की लेक्चर के अंदर, एक्सपर लेक्चर बायमर सर, असिस्टम प्रोफिसर और मुईस की स्टोरी को सिंप्ली हिंदी में एक्स्प्लेंड की गई देख पाएंगे तो भी सब्सक्राइड करें हमारा सेकंड चैनल हॉलिवुड टु हिंदी एक्स्प्लेंड जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगी साथ इसी के दवाईयों के बारे में अलग लग विमार्यों के उपचार के बारे में कौन से दवाईया यूज होती है उनके डोस, साइड एफेक्ट, वर्रिंग और कॉन्टर इंडिकेशन को एक साल तक अफ़रिबल प्राइज में फार्मरोक्स के अप उपर एंडुएड उजर एंडुएड आप डाउनलोड करें आइफ़ोन यूजर आप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर 9016312020 नंबर प्याफ हमें कॉल या वाट्सेप कर सकते हैं तो अब समझते हैं इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के बारे में तो इसको इंपोटेंसी भी कहा हो जाता है कि जिसके अंदर मेल के अंदर स्पेसिल उनके रिप्रोड़क्टिव सिस्टम से जुड़ा ये प्रॉब्लेम है कि जिसके अंदर जो प्रॉपर इरेक्शन होना चाहिए पैन इसके अंदर सेक्सिल एक्टिविटीस को परफॉम करने के लिए तो वो off-produce नहीं होता और जिसके करन क्या होता है कि उसके अंदर ना ही proper strength होती है ना ही erection rate कि जिससे आप कोई sexual activity कर पाए कि यही विमारी को erectile dysfunction कहा जाता है तो यह ऐसी medical condition है कि जो reproductive system से जुड़ी है पूरूस होके और specially क्या होता है कि जब blood supply जो होता है पैनिस रिजिन के अंदर वो काफी काम हो जाए या फिर जो हम कहें कि blood flow काम हो जाने के करन जो erection develop होता है वो erection develop नहीं हो पाता और उसी के करन जो condition produce होती है उसको हम कहते है कि erectile dysfunction के जिससे proper strength नहीं होती और ना ही वहाँ पे erection होता है because कि जो especially erection के लिए जो ज़रूरी blood flow है वो ही कम हो जाता है और उसी के करन erectile dysfunction का problem जो होता है तो जो erection के हम बात करें तो यह किस तरह से आता है तो erection नाने में अलग-अलग जो body की जो system से उसमें annual होती है तो सबसे पहले तो जो आपकी reproductive system है कि जिसको प्रजनन तंत्र कहा जाता है कि पूरू-सो का जो प्रजनन तंत्र है उसकी anatomia लगकि उसकी रचना और उसके carrier से जुड़ा है एक erection फिर जो हमारी nervous system है body की जिसको चेता तंत्र बिका जोता है वो भी इसके अंदर इनॉल होते है बिकाज यहाँ पे आप देखो तो neurons का भी supply रहता है पैनिस के जो tissues होते है उसके regions में और वहाँ पे blood supply भी होता है कि जिससे blood flow भी वहाँ पे produce होता है कि जिससे जो erectile tissues होती है कि जो erections के लिए काफी जरूरी है तो वहाँ पे वो अच्छे से अपना blood supply गर दिये तो जो erection होता है उसके अंदर अलग-अलग body के parts involved होते है जैसे कि हमारा brain involved होता है central nervous system में से hormones का भी वहाँ पे काफी role है फिर emotions के कारण भी वहाँ पे proper erection जो हो प्रॉड्डीस होता है neurons के function के कारण कि जो अभी जो हमने बात की कि जो nervous system का जो function है और हमारे जो muscles है body के और blood vessel तो यह सभी के सयुक्त कारिय से जो proper erection जो वह प्रॉड्डीस होता है पैनिस के अंदर बट जब इनी related कोई problem होता है तो erectile dysfunction का जो वह बिमारी होती है तो उसके symptoms हम देखे तो erection में problem होता है साथो साथ sexual desire जो आपके काम हो जाती है कि जिससे हम कह सकते कि erection होने में परेशा नहीं होना erection बनाए रखने में भी परेशा नहीं होती है और यौन इच्छा जो वह आपके काफी कम हो जाती है तो उसके कुछ reasons समझते है और reason में पहला एक reason है कि psychological reasons होते हैं कि कई बार आपकी mental health से जुड़े भी कुछ problem होते हैं कि जिसको mental health conditions हम कहते हैं कि जिसमें सबसे top पे आता है depression, anxiety जिसको हम कहते हैं कि आप depression में है, stress में है, anxiety मलब कि आपको कोई चिंता है या फिर कोई stress है आपकी life में तो उसके कारण भी आगे जाके आपको erectile dysfunction का problem हो सकता है फिर या यह जो diagram के according to आप देखो तो relationship problems मलब कि couples के बेच में कोई proper understanding नहीं है, communication काफी poor है तो वो भी erectile dysfunction के लिए एक reason बन सकता है तो जब हम treatment के बारे में सीखेंगे तो वहाँ पे भी एक option आएगा कि जब आपको reason पता हो तो वो reason के basis पे आप उसका उपचार कर सकते कि अगर reason है कि stress के करन person को ऐसा हो रहा है patient जो हो stress में है और stress के करन यह problem हो तो अगर उसका stress जो हो remove हो जाता है तो भी erectile dysfunction का problem जो हो swallow हो जाता है उसी तरह से anxiety में लग कि चिंता related कोई problem है, depression में है तो जब उसकी mental health काफी सुधर जाती है तो automatically यह problem भी swallow हो जाता है और अगर communications related problem है, relationship related problem है तो जो जो अच्छे बनाने का प्रहतना करना चाहिए कि जिससे आप यह problem का solution ला सके आगे दिखते हैं दूसरे कुछ ऐसे reasons की जो physical causes है physical मतलब की जो हमारी body की anatomy and physiology related है जैसे कि सबसे पहले diabetes के, अगर किसी को diabetes है तो आगे जाके वो एक risk factor बन सकता है erectile dysfunction के लिए फिर second obesity कि अगर आपके body के अंदर काफी obesity है obesity class 1, 2 या 3 के आप patient है तो भी आपको ED हो सकता है आगे जाके sleep disorders मतलब की आपकी नीद पूरी नहीं होती आप सो नहीं पाते है या फिर आपकी नीद पूरी नहीं होती तो भी ये problem हो सकता है आपके body के अंदर cholesterol की मातरा बहुत ज्यादा है फिर blood pressure आपका काफी high रहता है diabetes के आप patient है, टॉबे को यूज करते है alcohol का consumption करते है, सराब का सेवन करते है smoking के आपको habit है, prostate cancer हुआ है या फिर जो sex hormones होते है कि जिसको testosterone हम कहते हैं उसकी मातरा आपके body के अंदर बहुत ही कम हो गई है testosterone का level कम हो गया है atherosclerosis का problem है या फिर Parkinson's disease का problem है तो ये सबी एक reason बनते है erectile dysfunction के लिए तीसरे कुछ ऐसे reason से कि वो कुछ surgery से related होते है या फिर कोई injury से related होते है या फिर कोई दूसरी बीमारी related होते है कि reason में आपके penis area के अंदर कोई surgery की गई है तो उसके कारण भी आपका ये erectile dysfunction का problem हो सकता है फिर आपको specially जो पूरुसों के अंदर जो pelvic reasons होते है वहाँ पे समझे के कोई injury होई है तो उसके कारण भी जो है वो erectile dysfunction हो सकता है तिसरा reason बनता है आपकी spinal cord जो वो damage होई है वहाँ पे कोई injury होई है या फिर वहाँ पे surgery होई है because जो brain का reason है और brain के reason से spinal cord के थूँ ही हमारे body के lower parts तक जो है वो neurons आती है और वही से central nervous system से ही peripheral nervous system की और message जो है वो exchange होते है कि जिस type के जो message होते है जैसे कि emotions के basis के उपर जो penis के अंदे reaction आता है उसके related messages आ रहे है तो वो जो प्रॉपर जो है वो exchange नहीं हो कि जिसके कारण भी क्या होता है कि अगर spinal cord के injury होती है neurons को injury होती है तो भी erectile dysfunction का problem होता है और जो scare tissue develop होती है आपके penis के अंदर तो यह पर आप यह diagram में देखो कि जो erectile tissues होती है वो erectile tissue के अंदर ही scaring हो रहा है वो tissue damage हो रही है दिरे-दिरे तो अगर वो ही tissue damage हो जाए कि जिसके करण erection हो रहा है तो भी यह problem जो हो सकता है तो आगे समझते हैं diagnosis के किस तरह से पता चल सकता है कि आपको erectile dysfunction का problem हुआ है तो सबसे पहले physical diagnosis किया जाता है physical examination से पता चल सकता है second patient की medical history check की जादे कि जिसके अंदर आपको पता चली कि उसको कोई past में injury थी या फिर कोई mental health related कोई problem था या फिर कोई भी जो reason है वो आपको जब उसके medical history आप पता लगाऊगे तो उससे पता चलेगा और वो अच्छा तब ही possible होता है कि अगर अच्छे से एक patient counseling होता है तो यह यहाँ पर ज़रूरी बनता है diagnosis के लिए फिर confirmations के लिए blood test किया जाता है और उसमें भी जो testosterone का test काफी important है कि जो एक male hormone है कि जिसके करण अगर उसका level कम हो जाता है testosterone का तो भी यह erectile dysfunction का problem होता है तो यह खास एक ज़रूरी test बनता है कि अगर आपको erectile dysfunction हो रहा है फिर अगर कोई infections के करण हो रहा है तो urine test करना जरूरी है blood test करना जरूरी है ultrasound से कोई abnormality के कोई रचना में कोई problem होई है वह आपे कोई anatomy related problem है तो भी पता चलता है और psychological examination मतलब कि जो आपकी mental health की जो अभी हमने बात की कि mental health भी यहाँ पे जरूरी है कि mental health सही नहीं होगी तो भी आपको erectile dysfunction का problem होता है तो ये भी एक diagnose किया जता है ED के अंदर आगे आप बात करते हैं उसके treatment की treatment किस तरह से हो सकती है तो अभी जो हमने discussion किया कि जब reasons आपको पता हो उसके causes पता हो तो उसके business पे आप treatment कर सकते हैं अगर obesity के करण ED हुआ है तो अगर आप obesity का भी इलाज साथ में चालू करो तो जैसे आपकी obesity कम हो जाएगी तो erectile dysfunction का problem भी solve हो जाएगा अगर आप depression में हो और depression solve कर देते हैं तो भी ये problem solve हो सकते हैं तो आसान इसे treatment तभी आप कर पाओगे कि जब आपको उसका reason पता होगा तो सबसे पहले जब आपको erectile dysfunction हो रहा है तो ये पता लगाना जरूरी है कि कौन से reason से ये हो रहा है और जब reason सही से पता चल जाता है तो इलाज जब वो काफी आसानी हो जाती है तब इलाज के कुछ अलग-अलग options हम देखे तो सबसे पहला option बनता है lifestyle modification का second option बनता है herbal medicines का तिसरा herbal medicines के साथ हो साथ जो oral medicines भी patients ले सकते है injections therapy आती है कि जो एक चौथा option बनता है पाचवा option रहता है सबोजिटरी का चठा रहता है टेस्टेस्टेरोन replacement का अगर आपका टेस्टेस्टेरोन का level आपके body के अंदर कम है vacuum pumps का एक option बनता है और panel implants जैसे अलग-अलग 8 options available है erectile dysfunction के इलाज में तो सभी को detail में समझते सरुवात करते है lifestyle modification से कि जिसके अंदर आपको एक तो healthy diet लेनी है खाने में आपको proper healthy diet लेनी के जिससे ये problem ना हो because कई बार diet poor हो और poor diet के करन कई बार क्या होता है कि body के अंदर एक प्रकार से weakness आ जाती है कमजोरी आ जाती है और वो भी कई बार reason बनता है erectile dysfunction के लिए second आप yoga कर सकते है meditation कर सकते है exercise करिए 8 गंटे की proper नीद लिजिए weight आपका manage रखे और cycling या फिर aerobics जिससे exercise कर सकते हैं कि जिससे आपकी जो वो lifestyle जो काफी modified हो तो ये सबसे important है second है herbals तो herbals में सिलाजित सबसे ज़्यदा popular है इसके अंदर कि जो आपके लिए mental health के लिए साथ हो साथ जो हम बात करें कि जो एक ठकान, कमजूरी, stamina कम हो जाना, strength कम हो जाना तो वो सब जो वो produce कराता है ये medication सिलाजिती जिसके अलग-अलग आप branch दे को तो डाबर का आता है, जन्डू सिलाजित available है, हिमालिया के confido करके preparation है, और पतन जली का भी सिलाजित के capsule से available होते हैं, तो ये एक herbal medicine से, कि जो आप दूसरे medications के साथ ले सकते हैं तो first option आपका रहता है, lifestyle modification, और उसके बाद आप ये herbals भी start करें कि जिससे ED का problem solve हो सकता है तीसरा oral medications कि जो काफी popular है कि जिससे sildenafil आप यहाँ पर देख रहेगी 100 mg के film coated tablet आते हैं, और उसका ये famous brand name की जो वायगरा करके है, कि Pfizer उसके manufacture है, second टाडाला फिल करके medications आते हैं कि यहाँ पर अब उसका एक marketed formulation देखो तो जो 20 mg के भी film coated tablet है, तीसरा है और वाडे ना फिल करके आता है, लेवी ट्रा करके medication से, कि जो भी 20 mg के film coated tablet और चौथा medication से, एवाना फिल, तो इसमें से कोई भी एक, जो भी आपकी body को suit करता हो, वो कोई भी एक जो वो patient को prescribe कर सकते हैं फिर, चौथा option रहता है ultrostradil के self injections का, कि जो specially erectile tissues के अंदर लगाया जता है, तो यहाप याप यह injection देखो, तो यह injection लगाने के लिए एकदम fine needle के आपको ज़रुरत पड़ती है और वो fine needle को use करके proper expertise के साथ, penis के base के भाग में जो यह injection लगाया जता है specially, और वहापे लगाया जता है, यहापे injection site बताईगी गई है यह वाला injection और site है उसकी यह वाले जो tissues होते हैं, जिसको erectile tissues हम कहते हैं तो वहापे यह injection जो लगाया जता है और यह 30 minutes पहले लगाया जता है कि जब भी आप कोई intercourse वगरा perform करते हैं, और यह जो minimum 1 गंटे का या फिर 1 hour का आपको erection प्रुवेड करती है पैनिस के अंदर, तो यह option तब यूज किया जाते हैं अगर आगे के जो 3 options से आपको problem solve ना हो तो ही यह number 4 वाला option आपको यूज करना है, वरना number 1, 2 and 3 से ही treatment हो जाती हैं, अगर number 4 वाले option से भी ठीक नहीं हो रहा, तो पांचपो option बनता है urethral suppositories का, कि जिसके अंदर, जो suppository जो होती है, intra-urethral suppository वो specially, जो urethral region होता है, पैनिस का वहाँ पे insert किया जाते हैं, उसका भी आप यहाँ पे marketer formulations देखते हैं, muse करके कि जो all-prostar deal का है, कि जो अभी हमने injection discuss किया, वही medicines के यह suppositories available होते हैं, कि जो directly आप insert करते हैं, urethral के अंदर चाथा option रहता है testosterone replacement therapy का कि अगर reason है erectile dysfunction का, testosterone का low level, तो ऐसी condition में आप जो है, वो testosterone के जो injection, जो है, वो लगवा सकते हैं, कि जिससे patient का, जो वो testosterone का level, जो हो maintain हो जाए तो ये एक effective treatment बनती है, कि जब hormonal problem है hormonal level कम होने के करण, ये ED हो रहा है, तो उस वक्त कि जब आप blood test कराते हैं, और पता चलता है, कि testosterone का level काफी कम है, तो उस वक्त ये option रहता है, साथवा option है हमारे पास vacuum pumps का, कि अगर एक से छे वाले option काम नहीं कर रहे हैं, तो vacuum pump से भी जो वो treatment की जासे ही ते, मनलब कि ये एक induce करवाता है erection, बागे को इसका medicinal ही कोई purpose नहीं है ये इलाज नहीं करता है, सिर्फ erection produce कराने में help करता है, कि ये क्या करता है एक vacuum pump की तरह काम करता है, और ये vacuum pump क्या करता है, जो blood flow होता है, या फिर जो blood होता है, उसको vacuum की मदद से उसका suction करता है penis reason के अंदर की जिससे वहाप ये blood flow increase होने के कारण erection develop होता है और इससे भी समझे की ठीक ना हो, तो आखरी एक option रहता है number 8 वाला, कि जो है penis implants, कि जो इस तरह की implants आते है, साथ में एक pump होता है, reservoir device होती है जो surgery करके जो वो place किये जाते है devices penis के अंदर, तो ये है proper detail explanation, तो second channel जो हमारा है, Hollywood to Hindi explain, कि जिसकी link आपको description box में मिल जाएगी, उसको जरूर से subscribe करें, और वो चैनल के बारे में मैं आपको बता हूँ, तो वहाँ प्याप अलग-अलग जो Hollywood की movies है उनकी stories को हिंदी में explain की हुई देख पाएंगे और वो भी काफी अच्छी तरह से explain की हुई, आपको सभी movies वहाँ पे मिलेंगे, तो अभी subscribe कर लिजे, ये हमारा second चैनल की वो स्पेसिल एक entertainment परपस से बना हुआ है तो डाउनलोड करे फार्मारोक्स का अब जहाँ पर एकसेस करें दरह गलग दवायों के बारे में उनके डोस के बारे में side effect warning and contraindications को एक साल तक affordable price में फार्मारोक्स के अब उपर दवायों के basic use, dose, side effect warning and contraindications के लिए डाउनलोड करें फार्मारोक्स या फिर वाट्सप करें 90163120200 पर लिंक आपको description box में मिल जाएगी या फिर directly हमें ये number पर वाट्सप कर सकते हैं गूद लग और अल दे बेस्ट